Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई हूं। दोस्तों, आपको बता दूं कि एक स्टेट ने अपने एक नए मेडिकल कॉलेज में 100 सीट्स बढ़ाने का फैसला लिया है। तो दोस्तों, पूरी न्यूज़ मैं आपको विस्तार से दूंगी। इसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको पूरी न्यूज़ देती हूँ। दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ स्टेट उड़ीसा की। उड़ीसा में इस साल के एकेडमिक सेशन के लिए यानी 2021 के लिए पुरी मेडिकल कॉलेज में इस साल से नई सीट्स चालू की गई हैं, स्टार्ट कर दी गई हैं। यहाँ के पुरी के जो एकेडमिक सेशन है at the Puri medical college and hospital will begin this year, inform DMET director CBK Mohanty on Wednesday. Wednesday की वेडनेसडे को ही यहाँ के डायरेक्टर ने ये घोषणा की है कि जो पुरी मेडिकल कॉलेज है वो आज इस साल से स्टार्ट हो जाएगा और the student take capacity of the medical college is 100 per year और हर साल ये 100 स्टूडेंट्स इसमें अलाउ करेगा पढ़ाई के लिए। तो दोस्तों, ये बहुत अच्छी न्यूज़ हो जाती है क्योंकि जो 2021 का नीट का पेपर होगा उसमें 100 सीट्स जो है MBBS की बढ़ जाएंगी, क्योंकि एक नए मेडिकल कॉलेज यानी पुरी मेडिकल कॉलेज में इस साल 100 स्टूडेंट्स लिए जाएंगे। और Mohanty who was in Puri for an inspection of the district hospital and infrastructural development at the medical college said admission of students in the medical college will start from this year. We have received admission permission for 100 seats. तो दोस्तों, इस साल से इस मेडिकल कॉलेज में स्टूडेंट्स को एडमिशन मिलने लगेगा और 100 सीट Per Year इसमें ये घोषणा की गई है कि बच्चे एडमिशन ले सकेंगे। Odisha Chief Minister Naveen Patnaik had laid the foundation stone on the Puri Medical College and Hospital in 2015 under प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत। जो प्रधानमंत्री की स्वास्थ्य सुरक्षा योजना थी उसके तहत ये पहले ही चीफ मिनिस्टर ने 2015 में ये घोषणा करने का सोचा था, लेकिन earlier the then chief secretary of Odisha Sid Tripathi had directed health department officials to expedite and ensure all necessary arrangements for enabling conduct of classes at the college, including in the medical colleges at uh, Talcher and Sundargarh. तो दोस्तों, यहाँ पर उन्होंने पहले ही ये सोचा था कि ये मेडिकल कॉलेज की इस साल से स्टार्टिंग कर देंगे और भी जो ज़रूरी अरेंजमेंट्स थे बच्चों की पढ़ाई के लिए इस कॉलेज में वो सारे कर दिए गए हैं। तो ये इस साल से यानी 2021 से नीट के स्टूडेंट्स को यहाँ पर एडमिशन मिलने लगेगा और हर साल 100 स्टूडेंट्स को यहाँ पर MBBS करने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों उड़ीसा में 100 सीट्स बढ़ने वाली हैं MBBS की पुरी मेडिकल कॉलेज में। तो ये neet 2021 के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि जब सीट बढ़ जाती है तो आपको MBBS सीट्स मिलने का मौका भी बढ़ जाता है, तो आपको बहुत सुविधा रहेगी। तो ये पूरी न्यूज़ थी उड़ीसा के पुरी मेडिकल कॉलेज की। तो अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.